हाँ यस, आज के टेस्ट में मैं विराम चिन्ह वगैरह नहीं बोलूँगा। तो चलिए शुरू करते हैं। Yes, three two one start. दो वक्त की रोटी के लिए किसी के आगे हाथ फैलाना अपने आप में अपने ज़मीर को मारने जैसा लगता है, लेकिन यह किसी से छुपा नहीं है कि भिक्षावृत्ति के उदाहरण अक्सर सड़क किनारे, धार्मिक स्थलों के आसपास या चौक चौराहों पर दिख जाते हैं। एक संजीदा नागरिक के रूप में आपके मन में यह सवाल उठ सकता है कि क्या भीख मांग रहे ये लोग अपनी विवशता के कारण ऐसे हाल में हैं या फिर ये किसी साजिश के शिकार हैं। ताज्जुब की बात तो यह है कि इस संबंध में अभी तक कोई बेहतर मैकेनिज्म नहीं बन पाया है। बहरहाल, हाल ही में दिल्ली हाई कोर्ट ने भिक्षावृत्ति को अपराध घोषित करने वाले कानून बॉम्बे ऑफ बेगिंग एक्ट उन्नीस सौ उनसठ की 25 धाराओं को समाप्त कर दिया है। साथ ही भिक्षावृत्ति के अपराधीकरण को असंवैधानिक करार दिया है। हाईकोर्ट ने यह निर्णय भिखारियों के मौलिक अधिकारों और उनके आधारभूत मानवाधिकारों के संदर्भ में दायर दो जनहित याचिकाओं की सुनवाई के दौरान किया। बहुत से ऐसे लोग हैं जो आलस्य, काम करने की कमज़ोर इच्छा शक्ति आदि के कारण भिक्षावृत्ति अपनाते हैं। भारत में कुछ जनजातीय समुदाय भी अपनी आजीविका के लिए परंपरा के तौर पर भिक्षावृत्ति को अपनाते हैं, लेकिन यहाँ पर गौर करने वाली बात यह है कि भीख मांगने वाले सभी लोग इसे ऐच्छिक रूप से नहीं अपनाते।
दरअसल गरीबी, भूखमरी तथा आय की असमानताओं के चलते देश में एक वर्ग ऐसा भी है जिसे भोजन, कपड़ा और आवास जैसी आधारभूत सुविधाएँ भी प्राप्त नहीं हो पाती। यह वर्ग कई बार मजबूर होकर भीख मांगने का विकल्प अपना लेता है। कई बार गरीबी से पीड़ित ऐसे लोगों की मजबूरी का फ़ायदा कुछ गिरोह भी उठाते हैं। ऐसे गिरोह संगठित रूप से भिक्षावृत्ति के रैकेट चलाते हैं। ये गिरोह गरीब व्यक्तियों को लालच देकर, डरा धमकाकर, नशीले ड्रग्स देकर तथा मानव तस्करी के द्वारा लाए गए लोगों को शारीरिक रूप से अपंग बनाकर भीख मांगने पर मजबूर करते हैं। Bombay prevention of begging act उन्नीस सौ उनसठ की कुछ धाराओं में फेरबदल कर दिल्ली हाईकोर्ट ने ऐसे गरीब लोगों के जीवन जीने के अधिकार की रक्षा का एक सार्थक प्रयास किया है। इस अधिनियम में भिक्षावृत्ति की परिभाषा में ऐसे किसी भी व्यक्ति को शामिल किया गया है जो गाना गाकर, नृत्य कर कर, भविष्य बताकर, कोई सामान देकर या इसके बिना भीख माँगता है, कोई चोट, घाव आदि दिखाकर, बीमारी बताकर भीख माँगता है। इसके अलावा जीविका का कोई दृश्य साधन न होने और सार्वजनिक स्थान पर इधर उधर भीख मांगने की मंशा से घूमना भी भिक्षावृत्ति में शामिल है। इस कानून में भिक्षावृत्ति करते हुए पकड़े जाने पर पहली बार में तीन साल तक के लिए और दूसरी बार में दस साल तक के लिए की सज़ा के तौर पंजीकृत संस्था में भेजे जाने का नियम है। इसके साथ ही पकड़े गए व्यक्ति के आश्रितों को भी पंजीकृत संस्था में भेजा जा सकता है। प्रशासन ने इसका प्रयोग सार्वजनिक स्थानों से भिखारियों को हटाने। स्टॉप।